नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग BTSC ANM बदलाव के बारे में जानने वाले हैं कि क्या कुछ इसमें बदलाव हो सकते हैं, और साथ ही हम लोग जैसे कि BTSC an ANM की जो आगे का प्रोसेस है उसके बारे में भी जानेंगे। और जो संविदा एएनएम कर्मी थे उनको दुर्गा पूजा में बड़ा एडवांटेज मिले हैं, उनको फ़ायदा बहुत ज़्यादा हुए है। जो भी संविदा एएनएम कर्मी थे उनको जॉब को लेकर एक्सटेंशन किया गया है और उसकी जानकारी भी हमने आपको बता ही दिए थे। तो अब सिर्फ एएनएम में btsc anm वाले बच्चे हैं कि इनकी बहाली की प्रक्रिया कब तक पूरे होंगे और किस तरीके से इनका सारा प्रोसेस होने वाली है, सारी जानकारियाँ आपको मिलने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। क्या कुछ इसमें बदलाव किए जाएंगे, जैसे कि लगातार जो एएनएम कर्मी है, जो भी BTSC anm की तैयारी कर रही है, जो भी एएनएम सिस्टर है, उनकी लगातार मांगे है या कहना है, जैसे कि हमको लगातार इनकी कमेंट देखने को मिल रहे हैं कि क्या BTSC anm में बदलाव किए जाएंगे सेंटर को लेकर। जैसे कि इसमें बहुत कम अभी सेंटर को डिफाइन किया गया है। जैसे कि यदि हम बात करें तो इसमें अभी चार जगह ही सेंटर, चार डिस्ट्रिक्ट का ही जिक्र किया है कि चार डिस्ट्रिक्ट में ही सेंटर लिए जाएंगे। जैसे कि पटना, मुजफ्फरपुर, आरा, छपरा और अदर डिस्ट्रिक्ट में नहीं दिया जाएगा। तो क्या इन सबको इन सारे डिस्ट्रिक्ट में आने होंगे, क्योंकि ये सारे कैंडिडेट के मन में है। क्योंकि एग्ज़ाम को लेकर तो अब क्लियर हो गया है कि एग्ज़ाम होंगे ही। और भी जानकारी हम लोग जानेंगे। यदि आप लोग तैयारी करना चाहते हैं अच्छे से, आपकी रेगुलरली क्लासेज चल रही है, बहुत सारे क्लासेज अभी हो भी गई है, तो आप लोग इस पे, इस नंबर पर कांटेक्ट करें पीडीएफ के लिए और क्लासेज के लिए। आपको सारा कुछ प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। निश्चित रूप से आपका एग्ज़ाम निकलेगा और जो तैयारी करेगा उन्हीं को मेरिट में नाम आएगा, क्योंकि BTSC anm में दस हज़ार सात सौ नौ की ही मेरिट बनेंगे। भले ही रिजल्ट पैंतीस हज़ार लगभग कैंडिडेटों का देगा, लेकिन जो रिजल्ट बनेगा वो दस हज़ार सात सौ नौ अभ्यर्थी का ही बनेगा। तो जो भी कैंडिडेट तैयारी कर रहे हैं उनको अपना हंड्रेड परसेंट अब देना होगा, क्योंकि अब आपके पास बहुत कम समय बचा है कि तैयारी के लिए, क्योंकि बहुत जल्द आपको एक वीक में आपको रिजल्ट जो एग्ज़ाम का डेट है वो देखने को मिल जाएंगे। तो एक वीक में आपका एग्ज़ाम डेट आ जाएगा कि दिसंबर में किस डेट से आपका एग्ज़ाम शुरू होने जा रहे हैं। और <clears throat> जैसे कि पटना, मुजफ्फरपुर, आरा और छपरा में सेंटर का अभी जिक्र किया गया है बीटीएससी की तरफ से, तो इसमें बदलाव भी देखने को मिल सकते हैं। और भी डिस्ट्रिक्ट में इसका सेंटर है वो बढ़ाया जा सकता है, क्योंकि बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट से एएनएम सिस्टर आएंगे एग्ज़ाम देने, तो यदि उनका नज़दीक का डिस्ट्रिक्ट होंगे तो उसको एग्ज़ाम देने में और भी अच्छे होंगे, क्योंकि सीबीटी बेस्ड एग्ज़ाम है, तो जहाँ पर सेंटर अलाउ किए जाएंगे, जहाँ पर सेंटर होंगे अच्छे तो वहीं पर इसको दिया जाएगा। तो ऐसे तो पटना में भी बहुत सारा सेंटर है, मुजफ्फरपुर में भी बहुत सारे सेंटर है। तो जैसे कि अगर अदर डिस्ट्रिक्ट आरा और छपरा ऐड किए हैं तो और भी डिस्ट्रिक्ट इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये बदलाव आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं। उसको लेकर बीटीएससी निश्चित रूप से जो नोटिस है वो जारी करेंगे और उसमें आपको सारी जानकारियाँ बताएंगे कि इसको लेकर कि क्या कुछ उसमें बदलाव किए जाएंगे। और अब आप लोगों की जो परीक्षा है वो ऐसे आप दिन गिनते जाइएगा, आपका दिन बीत जाएगा। इसलिए आप लोग तैयारी अच्छे से करिए, तभी आपका एग्ज़ाम निकल पाएगा। क्योंकि बीटीएससी अब एग्ज़ाम तो लेगा ही लेगा, क्योंकि बीटीएससी ने सारा कुछ अपडेट कर दिया है। तो बहुत जल्द आपको एग्ज़ाम डेट भी देखने को मिल जाएंगे। तो जैसे एग्ज़ाम डेट आएगा तो और क्लियर हो जाएगा कि आपकी एग्ज़ाम किस डेट से शुरू होने जा रही है और आपका कितना दिन बच रहे हैं। ऐसा नहीं है कि एग्ज़ाम एक ही दिन चलेंगे, एक से अधिक दिन चल सकते हैं, तीन से चार रोज़ एग्ज़ाम चलेंगे। अगर वो शिफ्ट पर डिपेंड करते हैं कि एक दिन में कितना शिफ्ट लिए जा रहे हैं। तीन शिफ्ट लिए जाएंगे तो कम दिन चलेंगे, दो शिफ्ट लिया जाएगा तो ज़्यादा दिन चलेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा फॉर्म फिल हुए हैं, लगभग पचहत्तर हज़ार प्लस फॉर्म फिल हुआ है। तो उसकी भी जानकारी हमने आपको बता दिए थे कि इतने सारे फॉर्म फिल हुए हैं। तो ऐसे में आप लोगों को तैयारी तो बनता है, क्योंकि उसमें दस हज़ार का ही सिलेक्शन होंगे, तो तैयारी किए करिएगा तभी आपका सिलेक्शन होंगे। चाहे आप रेगुलर कैंडिडेट है, चाहे संविदा कैंडिडेट है, या चाहे आपके पास हायर एजुकेशन का मार्क भी क्यों ना हो, फिर भी ये जो पढ़ेगा उसी को मिलेगा नौकरी, उसी को मेरिट में नाम आएगा। तो इसलिए आप लोग अपनी तैयारी अच्छे से करिए, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। और भी आपकी कोई भी जानकारी चाहिए तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, सारी आपको अपडेट मिल जाएंगे। और आपके क्लासेस रेगुलरली चल रहे हैं तो निश्चित रूप से अटेंड करें। Thank you.